आप सभी लोग देख रहे होंगे कि एक शब्द काफ़ी Twitter पर ट्रेंड कर रहा है कि modi_rojgar_do, एक दूसरा शब्द है कि मोदी गर्लफ्रेंड दो, कोई तीसरा एक शब्द और देख रहा हूँ कि कोई कह रहा है मोदी बॉयफ्रेंड दो। तो ये अलग-अलग बात है, लेकिन आप देखेंगे कि काफ़ी ये ट्रेंड कर रहा है कि modi_rojgar_do। इस पर बड़ी अच्छी किसी ने चार लाइनें कही हैं कि गालिब कि हमारी बेरोजगारी का अंदाज़ा तुम क्या लगाओगे गालिब, हम तो जब कब्रिस्तान से भी गुजरते हैं तो वहाँ जो मुर्दे पड़े रहते हैं वो भी उठ के कहते हैं कि कहीं नौकरी लगी या नहीं लगी। यही सभी बेरोज-, बेरोजगारों का हाल होगा। कोई आप देखते होंगे कि कभी अगर किसी का फ़ोन भी आ जाए, किसी दोस्त हो या कोई रिश्तेदार हो, तो वो भी आपसे यही कहता होगा कहीं लगी या नहीं लगी। इन नेताओं को आप समझिए कि कोई फर्क नहीं पड़ता है। अभी देख रहा था कि कोई सोशल मीडिया पर लिख रहा था कि हमारा देश सुरक्षित हाथों में है और क्या तुम बेरोजगार नहीं रह सकते हैं इनके, इसके लिए। तो मुझे लगता है कि एक बा-, बड़ी अच्छी कहावत है कि भे-, भूखे पेट भजन नहीं होता। अगर हम सोचते हैं कि हमारा देश तरक्की कर रहा है और बेरोजगारी इतनी छाई हुई है, तो मुझे लग, नहीं लगता है कि हम लोग देशभक्ति दिखा पाएंगे। समझ रहे हैं आप लोग? पहले भी मैंने कहा था कि चाइना के सामान आ रहे थे, उस पर आपने कहा कि बायकॉट चाइना। मैंने तब भी आप लोगों से कहा था कि ये सफल नहीं होगा, इसका दूसरा विकल्प आप लोगों को उपलब्ध कराना होगा। जैसे मान लीजिए कि आप लोग सभी फोन चलाते हैं, चाइनीज फोन आप देखते हैं कि सस्ता पड़ता है, और आप सभी ने देखा होगा कि जब बायकॉट चाइना का नारा चल रहा था तब भी फोन काफ़ी बिक रहे थे चाइनीज कंपनियों के, क्योंकि देखिए उसका कोई अल्टीमेट यानी कि विकल्प नहीं है हमारे पास। अब आप ही सोचिए कि हमें अगर दस हज़ार फो-, दस हज़ार रुपये में या छः हज़ार रुपये में सभी फीचर्स मिल रहे हैं किसी सस्ते फ़ोन में, तो हम तो खरीदेंगे ना। समझ रहे हैं आप लोग? तो आप समझिए, आप लोग भी एक क्या करना कि आप लोग भी ट्वीट कर सकते हैं। यहाँ से देखिए मैं भी कर देता हूँ और आप भी कर दीजिएगा। क्या आप देख लेते हैं क्या फर्क क्या होता है, क्योंकि सरकार सो रही है। जब किसानों की आप देख रहे हैं कि दिल्ली बॉर्डर पर पड़े हुए हैं, जब उनकी नहीं सुन रही है तो हम लोगों की कहाँ तक जाती है, Twitter पर कहाँ तक क्या होता है, देखिए आप लोग। किसी ने बड़ा अच्छा भी कहा था कि जब देश में आप रोजगार मांगे तब आपसे कह दिया जाए कि आप हिंदू मुस्लिम में बट जाइए या फिर आप लोग धर्म के नाम पर लड़िए। समझ रहे हैं आप लोग, समुदाय इस तरह से आप लड़ते रहिए। अभी बिहार की सुन रहा था कि अगर आप एक तरह से आंदोलन भी करते हैं और आप पर एक एफआईआर हो जाती है तो आपको कभी नौकरी नहीं मिलेगी। इस तरह का फरमान किया गया था जो बिहार के सीएम साहब हैं उनके द्वारा। और आप बाकी देश में भी देख सकते हैं, अभी यही तो चल रहा है कि आप लोग रोजगार की बात करिए, आप किसी गरीब, गरीब तबके की बात करिए या किसानों की बात करिए आप लोग, तो कह देंगे कि आप देशद्रोही हैं, आतंकवादी हैं, या और भी कुछ भी शब्द कह सकते हैं। और मैं आज की बात नहीं कर रहा हूँ, इस सरकार की ही बात नहीं कर रहा हूँ। आप समझिए, इससे पहले जब भी किसी ने आवाज़ उठाई तब भी उन लोगों को भी आतंकी, देशद्रोही या इस तरह के शब्द यूज किए गए। खैर छोड़िए, आप लोग कांग्रेस के समय भी आप लोगों ने देखा होगा, इंदिरा गांधी के समय, इंदिरा गांधी को छोड़िए आप लोग, अंग्रेजों के समय जाइए आप लोग, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, आपने देखा होगा कि उस समय अंग्रेज उन्हें क्या कह रहे थे, आप आतंकवादी हैं, आप देशद्रोही हैं। लेकिन आज हम लोग पूजा करते हैं उनका, इतिहास आप लोग कितना सम्मान देते हैं। तो याद रखिए, आज जो भी घटनाएं घट रही हैं इसका एक इतिहास लिखा जाएगा आने वाले समय में, समझ रहे हैं आप लोग। तो उस समय किस रूप में हमें याद रखा जा सकता है वो मायने रखता है। आज हम समझिए कि आज हमारी हो सकती है ज़िंदगी के दस साल की हो, हो सकती है कि अगले घंटे बाद पता नहीं कुछ भी हो सकता है। तो मैंने जो कर्म किए हुए हैं वो याद रखे जाएंगे, ठीक है। तो ये मायने नहीं रखता है कि आप दो सौ साल जी रहे हैं या पाँच सौ साल जी रहे हैं, आपने किस तरह के कर्म किए वो जरूर याद रखे जाते हैं और इतिहास उन्हीं लोगों को पूछता है। आप लोगों ने रानी लक्ष्मीबाई की इतिहास पढ़ा होगा मुझे लगता है। आपने देखा है कि सिंधिया ने अपना एक लालच कह सकते हैं आप लोग, अपना साम्राज्य बचाने के लिए, अपना राज्य बचाने के लिए अंग्रेजों का साथ दिया। आज आप लोग स्पेशल कोई बुक्स उठा के देखिए, साफ साफ शब्दों में लिखा गया है कि सिंधिया गद्दार था। और आप समझिए, जब तक ये धरती रहेगी, जब तक इतिहास रहेगा, तब तक कभी इतिहास माफ नहीं करेगा। आज आप देख रहे हैं कि कई पत्रकारों पर, कई आप समझिए कई किसानों पर देशद्रोही का द्रोह का एक तरह से लगा दी, धाराएं लगा दी गई हैं। छात्रों पर आप देखिए किस तरह से लाठियां बरसाई जाती हैं। एमपी में भी आप लोगों ने देखा होगा। नेताओं को देखिए कोई फर्क नहीं पड़ता है, अच्छी सैलरी मिल रही है, रिटायर्ड मतलब हारने, चुनाव हारने के बाद भी आप सोचिए कितनी एक तरह से उन्हें पेंशन भी मिलती रहेगी। और उनके बच्चे आपने देखा होगा कभी नौकरी इस तरह की सरकारी नौकरी में पढ़ते ही नहीं है, क्योंकि उन्हें तो एक पेशा मिल गया। राजनीति भी तो एक तरह से आप कहिए नौकरी है, नौकरी से बेहतर है। आप समझ सकते हैं कि बेरोजगारी इतनी है कि अभी आप घर से बाहर निकलिए, चार से पांच हजार रुपये में काम करने के लिए आपको कई लड़के मिल जाएंगे। इतनी बेरोजगारी, वही कहावत है कि एक अनार सौ बीमार जैसा। अभी आप लोग देखिए कि दुकानों पर चार हजार रुपये में क्या होता होगा महीने में, आप खुद सोच के देखिए, चार हजार में। लेकिन आप विरोध मत करिए, वरना आप देशद्रोही हो जाएंगे। पता नहीं और भी आप लोगों को कुछ भी हो सकता है। तो इस तरह की जब भी मुहिम चला करे आप लोग ट्वीट तो कर ही दिया करिएगा। अब चौप एक तरह से चुप बैठने से कुछ मिल भी तो नहीं रहा है।
एक पेपर दीजिए आप लोग, जैसे तैसे अगर सिलेक्शन हो तो कोर्ट, और कोर्ट से हो तो कहीं बिक जाए, कुछ भी हो सकता है, समझ रहे? एक तय एक छात्र होना मुझे लगता है कि तपस्या से कहीं कम नहीं है। वो एक टाइम आपने देखा होगा, आप सभी अधिकतर लोग छात्र ही हैं और मध्यम परिवार से आते होंगे, इतना तो क्लियर है। तो आप देखते होंगे कि एक टाइम आपने खाना बना लिया, आप लोग सोचते हैं कि एक ही टाइम का शाम को भी हम वही खाना खा लेंगे। कितना मतलब कितनी तपस्या करनी पड़ती है, उसके बाद भी आप समझिए कि एक तरह से किनारे नहीं लग रहे हैं। घर से बेइज्जती, अपने आप में बेइज्जती, ऊपर से सरकारों को देखिए आप लोग। और नेता कभी नहीं चाहेंगे, देखिए आप लोग, नेता कभी नहीं चाहेंगे कि आप लोग पढ़ लिख जाएं। अगर आप लोग पढ़ लिख गए तो कभी आप लोग अंधभक्ति के नाम पर वोट नहीं देंगे, जाति के बाद नाम पर वोट नहीं देंगे, धर्म के नाम पर वोट नहीं देंगे। मैं कहता हूं अगर भारत अगर पिछड़ा हुआ है तो कुछ राजनेताओं के कारण, और अगर हमारी संस्कृति चौपट हुई है तो कुछ अभिनेताओं के कारण। हमारी संस्कृति क्या हुआ करती थी आप समझिए, या फिर आप लोग समझिए कि आज़ादी जब हमें उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली, हमारे मंत्रिमंडल को आप लोग देख सकते हैं कि सभी पढ़े लिखे थे। भीमराव अंबेडकर साहब को देखिए आप लोग, कानून के क्षेत्र में एक एक तरह से आप महारत हासिल किए हुए थे। और आज के मंत्रियों को आप लोग देखिए, मालूम ही नहीं है कि पढ़े लिखे हैं या नहीं पढ़े हैं। आज अधिकतर आप लोग अपने जो भी नुमाइंदे के होते हैं, एक तरह से चुने हुए नेता होते हैं, उनमें से बलात्कारी मिलेंगे, मर्डर किए हुए हत्यारे मिलेंगे, डकैत मिलेंगे। आप समझिए इस तरह से इनसे क्या घोटालेबाज मिलेंगे, इनसे आप उम्मीद क्या रख सकते हैं? क्या विकास की उम्मीद रख सकते हैं? कभी नहीं। तो यही कहानी चल रही है। आप लड़ते रहिए धर्म के नाम पर, वो अपनी रोटियां सेंकते रहे। आपने देखा होगा कहीं कोई भी डेथ होती है लोगों की, एक तरह से आप समझ सकते हैं कि तुरंत उनने दो ट्वीट कर दिए और बड़ी संवेदना व्यक्त कर दी। आप हम उस परिवार की दर्द, उस परिवार के दर्द को नहीं समझ सकते हैं जिसका मेंबर गया हो उसे छोड़कर। और शायद इन नेताओं को कोई फर्क भी नहीं पड़ता है, उन्हें क्या फर्क पड़ने वाला है। आप लोगों ने लॉकडाउन में भी देखा है कि जनता किस तरह से पिस रही थी और हमारे नेता क्या कर रहे थे, रामायण महाभारत देख रहे थे। मैं तो कहता हूं कि अगर इस समय भी भगवान श्री राम होते तो मुझे नहीं लगता है कि वो इन लोगों जैसे घर में बैठ के रामायण या इस तरह के कोई प्रोग्राम देख रहे होते, कार्यक्रम, वो जाके लोगों की मदद जरूर कर रहे होते। आप समझिए, एक नाम आप लोगों ने काफी सुना होगा, सोनू सूद। अगर वो इतने लोगों की मदद कर सकता है तो आप समझिए हमारे विधायक, हमारे एमएलए, हमारे एमपी या फिर आपके समझिए कि राज्यसभा के सदस्य हों या लोकसभा के, कितने हमारे पास नेता हैं। अगर एक नेता अगर कोई अपने मतलब जो भी उसका चुनावी क्षेत्र है उनके लोगों की मदद करता तो मैं गारंटी से कह सकता हूं कि एक भी व्यक्ति की डेथ ना होती, इतनी त्रासदी ना झेलनी पड़ती। लेकिन कौन समझाए। आप सभी लोग जानते हैं कि किसान जो भी ये तीन कृषि कानून आए हुए हैं, तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा कि इसमें कुछ फायदे भी हैं, इसमें कुछ नुकसान भी हैं, आप लोगों ने देखा होगा। लेकिन मैं कहता हूं कि अगर आप समझा नहीं पा रहे हैं सामने वाले को तो इन कानून का कोई मतलब भी तो नहीं है। वही हाल है कि आपका बर्थडे है और मैं गिफ्ट लेकर आया हुआ है, और जब आपको पसंद नहीं है वो गिफ्ट, तो मुझे लगता है आप वापस कर रहे हैं, मुझे ले, ले लेनी चाहिए। क्योंकि जबरदस्ती आप समझिए हमारे देश की एक तरह से छवि खराब हो रही है। इन नेताओं को कोई फर्क नहीं पड़ता। अब क्या रह गया है। और एक तो सबसे बड़ी खामी क्या है कि विपक्ष कमजोर है, और जिस देश का विपक्ष कमजोर हो उसका देश का बंटाधार होता ही है। हमारे पास दूसरा विकल्प ही नहीं है, तो हम लोग उस पार्टी को वोट दे देते हैं और वो पार्टी इसी तरह से फायदा उठाती रहती है। यही हाल चल रहा है और यही चलता रहेगा जब तक देखते रहिए आप लोग। विधायक जी को देखिए आप लोग कि विधायक जी एक बार चुनाव जीतने के बाद अपने आप को भगवान समझ लेते हैं। खैर छोड़िए, मैं तो इतना ही कह सकता हूं कि करते रहिए ट्वीट। सब लोगों ने बोला है कि ट्वीट करिए, तो आप लोग भी करते रहिए और भगवान करे। अब क्या कर सकते हैं। काश बेरोजगारों की स्थिति ये नेता समझ पाते। मुझे लगता है कि इन ये अपनी जगह होते, इनका बेटा या बेटी होती तो शायद ये दर्द को थोड़ा बहुत तो महसूस कर सकते थे। अभी कोई लिख रहा था कि कोई नेता, अब क्या कहा जाए, रहने दीजिए, बड़ी बेरोजगारी की मार है। पढ़ते रहिए और देखते रहिए और जो भी हो। आजकल बड़े अच्छे जोक्स भी दे रहे हैं बच्चे, डाल देते हैं कि मम्मी भी बोलती हैं कि वो बेटा जब बेरोजगार हो तो मटर ही छील के दे दो, सब्जी बना ले।
कई आपने देखा होगा कई लोग सुसाइड भी कर लेते हैं, क्योंकि आप फ्रस्ट्रेशन उनकी मतलब नहीं समझ सकते हैं। क्योंकि आप देखते हैं कि जब तक बेरोजगारी रख- रहती है, चारों तरफ से एक से घिरा रहता है वो लोग। कभी अभी आपने देखा होगा धोखे से भी किसी का फोन आ जाए, या फिर आप लोग किसी पार्टी किसी कार्यक्रम में या कहीं भी आप लोग जाते होंगे त्योहार पर, तो घर के ना बोलें, लेकिन आसपास के हजार लोग पूछ ही लेते होंगे कि कहीं हुआ सिलेक्शन या नहीं हो पाया। अपने आप से शर्म लगने लगती है, समझ रहे हैं। चलते रहिए आगे, कहाँ तक पहुँचते हैं, क्या होता है। अब कुछ बोलने का भी नहीं बचा हुआ है, आप लोग समझदार हैं काफ़ी। ठीक है, तो ट्वीट कर दीजिए, देखते हैं कि जागती है सरकार या नहीं जागती है। ठीक है, चलिए मिलते रहेंगे हम लोग।